हलो दोस्तो आप सभी का मेरी चैनल विन्याई श्टडी के एन में श्वागत है दोस्तो यदि आप 36 गर सिक्षक पातरता परिक्चा की तयारी कर रहे हैं तो यहां वीडियो आपके लिए भूती मतपून होगा आज के वीडियों हम बाल विकास यहां सिक्षन सासर से संबंदीत कुछ मतपून भविकल्पी प्रशने लेकर आये हैं और यहां पेपर एक और पेपर दो के लिए काफी मतपून होगा दोस्तों क्या आप टीटी की तयारी कर रहे हैं यदी कर रहे हैं तो हां नीची एक बार कॉमेंट करके हमें बताइए और दोस्तों चैनल पर पहली बारा हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजगा बेल आइकन को प्रेस कर दीजगा ताकि वीडियो के नोटिविशन आप तक पहुंचती रहे और चाहे तो आप हमारे चैनल पर जोइन भी हो सकते हैं वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर कर दीजगा और पहला प्रश्ण दोस्तों सिक्छन मनोविज्ञान पर आधारित है ओप्शन देखिए किंडर गाटन विधी मान टेशनरी पद्दती खेल पद्दती और ये सभी कॉमेंट कीजे सेह उत्तर क्या होगा और इसका सेह उत्तर होगा ओप्शन डी ये सभी दूसरा प्रश्ण मनोविज्ञान की प्रत्थम प्रयोकसाला इस्थापित हुई थी ओप्शन दिया हुए 1880 जर्मनी 1930 फ्रांस 1889 जर्मनी 1890 स्वीडन सेह उत्तर क्या होगा एक बार कॉमेंट करके बताईए जी इसका उत्तर होगा ओप्शन C जर्मनी अगला प्रश्ण प्रबलान सिध्धान के प्रतिपादक थे ओप्शन देखिए दीवी, विलियम, वुल्ट, कोहलर और स्कीनर सेह उत्तर कॉमेंट कीजी इसका सेह उत्तर होगा ओप्शन D स्कीनर 84 प्रश्ण बुद्धी की अवधार्ना को समझाने है तू गिलफोर्ण ने किस अवधार्ना का प्रयोग किया था ओप्शन दिया हुआ है देखिए कंटेंड, फ्राडक्स, आर ओप्रेशन और ये सभी सेह उत्तर कॉमेंट कीजी 85 प्रश्ण बच्चों में अंतर दर्शन की प्रवित्ती होती है अत्यदी समान्य पहुंती कम ये सभी सेह उत्तर कॉमेंट कीजी जी सेह उत्तर होगा ओप्शन सी बहुत कम 86 प्रश्ण है किस विधी में उद्धी पन, अनुकुरिया के मध्य होने वाले संबन्द का अध्यन किया जाता है अप्शन दिया हुआ है प्रश्णावली विधी, प्रयोगात्मक विधी, संख्यां की विधी, मनो भौत की विधी सेह उत्तर कॉमेंट कीजी अगला प्रश्णा, मनो विध्यान के किस सम्प्रदाय की इस्थापना विश्विध्यालय में ना होकर नैदानिक परिशत में हुई थी प्रकार्यवाद, व्यवहारवाद, प्रयोजनावाद और मनो विश्लेशन वाद सेह उत्तर कॉमेंट कीजी सेह उत्तर का ओप्षण डी, मनो विश्लेशन वाद, ओप्षण डी यहाँ पर सही होगा अगला प्रश्णा, अंतर दसन की अधिक्ता पाई जाती है ओप्षण डी है बच्चों में, युवकों में, व्रिद्धों में, इनमें से सभी में कॉमेंट कीजी ओप्षण डी, ओप्षण सी सही होगा अंतर दसन की अधिक्ता व्रिद्धों में, जादा पाई जाती है तो सी यहाँ पर सही होगा अगला प्रश्णा, सिक्छा मनो विज्यान एक साखा है सिक्छा की मनो विज्यान की, संख्या सास्र की, मानो सास्र की से उत्तर कॉमेंट कीजिए option B सही होगा मनोविज्ञान की 90 प्रश्न है मनोविज्ञान को चेतना का विज्ञान मानने वाले हैं option दिया हुआ है अरस्तू पुम्मा नाजी विलियम जेम्स वुडवर्ड कॉमेंट कीजिए option B सही होगा पुम्मो नाजी इनके 90 प्रश्न प्रात्मिक इस्तर पर सबसे कम प्रभावी विधी है बही दर्शन विधी अंतर दर्शन विधी ए वा भी दोनों इन मेंसे कोई नहीं कॉमेंट कीजिए option B अंतर दर्शन विधी सही होगा बनबवा प्रश्न सिक्षा मनोग्यान का प्रमुकार्य है option दियो है बालक की सिक्षा में रूची जागरित करना बालक को अभिप्रेणा देना बालक के विभार में साकरात्मक परिभारजन करना उप्रोक्त सभी कॉमेंट कीजिए सही उत्तर क्या होगा सही उत्तर होगा option D सभी अगला प्रश्न कैली ने सिक्षा मनोग्यान के उद्दे से बताए है option देखिए 9, 15, 11 और 5 कॉमेंट कीजिए सही उत्तर होगा option A 9 94 प्रश्न सिक्षा मनोग्यान की प्रक्रिती है विज्ञान, कला, A और B दोनों इन मेंसे कोई नहीं सही उत्तर क्या होगा कॉमेंट कीजिए option C सही होगा कला और विज्ञान अगला प्रश्न मूल प्रवित्या शंपूर्ण माना विभार की चालक है कथन है स्कीनर का, मैक्डुगनल का में लवी का, डलगस का कॉमेंट कीजिए सही उत्तर होगा option B मैक्डुगल का 96 प्रश्न वर्तमान में मनो विज्ञान माना जाता है option दिया है मन का विज्ञान, आत्मा का विज्ञान, वेभार का विज्ञान, चेतना का विज्ञान option दिया हुआ है कॉमेंट कीजिए, सही उत्तर क्या होगा option C होगा सही विभार का विज्ञान जी उसके बाद सिक्छा का सब्दिक अर्थ है पालन पोशन, शामने लाना, नित्रित्व देना, ये सभी सही उत्तर कॉमेंट कीजिए सही उत्तर होगा को औप्सन सी नेत्रित्य देना अनुसास न इन छात्रों के साथ सिक्षक का विवहार होना चाहिए कठोर विनम्र किन्तु दृढ तठस्य सहनभूति कॉमेंट कीजिए option भी सही है विनम्र किंतु द्रिड अगला प्रशन सिक्षा मनोवज्यान निश्चित रूप से धारण किया है option दिया हुआ है 1910 इस्वी में 1920 इस्वी में 1928 इस्वी में इनमें से कोई नहीं comment कीजिए सही उत्रवा option भी 1950 इस्वी में सववा प्रशन सिक्षा के लिए उप्यूगत है समिष्चर पद्धती वर्तमान परिक्षा पद्धती सब उस्तक परिक्षा पद्धती वस्तुनिष्च पद्धती सही उत्तरवा option ए समिष्चर पद्धती अगला प्रशन सिक्षा मनोग्यान की अध्यान विदी है बहिदर्शन, व्यक्ति, अध्यन, प्रियोगात्मक ये सभी कॉमेंट कीजिए से उत्तर होगा ओप्शन डी ये सभी किस ग्रंद में मानव विकास की दस अवस्थाओं का वनन हुआ है ओप्शन है रिंगवेद, रामायन, महाभारत, पंचित अंत्र कॉमेंट कीजिए ओप्शन C सही होगा महाभारत अगला प्रशन सिक्षा का वास्तविक उद्देश है जिविका, अधिकार, ज्यान और विकास कॉमेंट कीजिए सही उत्तर होगा विकास सिक्षा मनव ज्यान की वस्तु निष्ट विधी है आत्मरी रक्षन विधी, गाथा वनन विधी, व अभी दोनों साक्षातकार विधी कॉमेंट कीजिए ओप्शन D सही होगा साक्षातकार विधी अगला प्रशन है जीवन इतिहास विधी का प्रयोक सरवत्थम किया था ओप्शन दिया हुआ है टाइड मैन ने, वेलेंटाइन ने, वाटसन ने, इस्टेनली हाल ने कॉमेंट कीजिए ओप्शन ए सही होगा टाइड मैन ने 106 प्रशन सिक्छा और बनविध्यान को जोड़ने वाली कड़ी है समाज, मस्तिस्क, माना व्यभार, चरित्र सही उत्तर क्या होगा सही उत्तरों का ओप्शन सी माना व्यभार 107 प्रशन समाज, मिति, विधी के प्रतिपादक है ओप्शन दिया हुआ है जान, एटकिन्स, जे एन, मुर्व, मैकडूगल और मॉरिष कॉमेंट कीजिए सही उत्तरों का ओप्शन भी जे एन, मुर्व 108 अंता दर्शन के बिना बही दर्शन असंभाव है, यहां कतन है सत्य है, असत्य है A, एवं दो A, एवं भी दोनों सही है इन मेंसे कोई नहीं ओप्शने सही होगा सत्य है 109 प्रशन मनोवज्ञान वैभारा और अनुभाव का विज्ञान है कतन है वाट्सन का, वुडवर का, प्लूटो का, स्किनर का सही उत्तर आपको बताना है, कॉमेंट कीजिए Option D, सही होगा स्किनर 110 प्रशन सिक्चक सिक्चा मनोवज्ञान से नहीं जाना जाता Option दिया हुआ आत्मा के विज्ञान में, बालक के विज्ञान में, स्वेम के विज्ञान में, अनुसासन हिंता के विज्ञान में सही उत्तर क्या होगा कॉमेंट कीजिए तो इसका सही उत्तर होगा Option ए आत्मा के विज्ञान में नीचे आप कॉमेंट करके हमें बताईए तैंकि दोस्तों और इसे पकार वीडियो के लिए हमारे चनल को सब्सक्राइब कर दीजेगा